Hello students and welcome back to our online classes. Now today we are going to learn subject English Balbharati of standard first unit number six उसका second lesson Shyam's horse cart यानी कि श्याम की घोड़ा गाड़ी और जिसे हम टांगा भी कहते हैं ओके हॉर्स कार्ट यानी टांगा। तो चलिए look listen and read aloud. Shyam started in his horse cart to go to the fair. Shyam ने जतरा फेयर यानी जतरा में जाने की तैयारी की और किस पर बैठकर जाने की? हॉर्स कार्ट पर। Shyam started in his horse cart to go to the fair. On the way Madhu and Meera said, देखो उसको रास्ते में कौन मिला? मधु एंड मीरा। और वो क्या कहने लगे? Can we come, हम आ सकते हैं क्या? ओ यस सेड श्याम। और श्याम ने क्या कहा? ओ यस, यानी कि तुम आ सकते हो। बाद में the dog saw them, देखो किसको देखा डॉग ने? श्याम, मधु एंड मीरा। ये जो तीन लोग बैठे हैं इस टांगा में, हॉर्स कार्ट पे, तो रास्ते में डॉग ने उनको देखा। He asked can I come, dog ने भी कहा कि मैं भी आ सकता हूँ क्या? ओ यस सेड श्याम। और श्याम ने क्या कहा कि हाँ तुम आ सकते हो। They were going through the fields, और वो सब खेत से जा रहे थे। The peacock saw them and asked, देखो यहाँ पे पीकॉक रास्ते में मिला और उसने भी क्या कहा? Can I come to the fair, मैं भी फेयर में आ सकता हूँ क्या? ओ यस सेड श्याम। देखो श्याम जब घर से गुजर रहा था हॉर्स कार्ट पर अपने रास्ते में यानी कि फेयर में जाने के लिए, तो उसको रास्ते में कौन कौन मिला? पहले मधु एंड मीरा मिले, बाद में डॉग मिला और अब कौन मिल, मिल गया? पीकॉक। ओके, तो जब जो जो भी रास्ते में उसको पीपल्स मिले या एनिमल्स मिले तो श्याम ने उनको अपने हॉर्स कार्ट पर बैठने दिया और फेयर में सबको लेकर जा रहा है। ओके, तो देखिए यहाँ पे हॉर्स कार्ट में three peoples are here and two animals are here, dog and peacock, animals and three peoples. Okay, when they were crossing the river, जब वो रास्ते में उनको नदी लगी तो जब वो नदी से होकर जा रहे थे, the frog asked can I come to the fair, रास्ते में उनको कौन मिला? ये है फ्रॉग, वो मिला और वो क्या कहने लगा कि मैं भी फेयर में आ सकता हूँ क्या? Oh yes said all of them. और ये जो सारे के सारे यहाँ पे हॉर्स कार्ट पर बैठे थे वो क्या बोले? यस तुम आ सकते हो, हाँ कि तुम आ सकते हो। Shyam said come and sit near me. ये है श्याम और श्याम ने क्या कहा कि आ जाओ और मेरे पास में बैठ जाओ।
उसके बाद में they saw the fair from a distance. उनको थोड़ी दूरी पर ये जो फेयर है वो दिखाई दी, थोड़े दूर के अंतर से। फेयर यानी जतरा। The peacock was so happy. देखो जो मोर था वो बहुत ही खुश था। It spread its feather and started dancing. देखो फेयर को देखने के बाद में फिर ये जो पीकॉक है बहुत ही खुश हो गया और उसने खुशी से अपने पंख फैलाए और नाचने लगा। But one feather touched the dog's ear. लेकिन जो उसका एक पीस था, उसका जो फीदर एक पंख था, उसने क्या, उसने क्या किया, जब उसने पंख फैलाए तो उसका एक फीदर था, एक पंख था, उसने डॉग के ईयर को यानी कि कुत्ते के कान को टच किया। एक फीदर उसका पंख है वो उसके कान को लगा, इसके डॉग के। He sprang, he sprang up and barked loudly. Madhu was frightened. Madhu घबरा गई। Meera fell on the frog. और मीरा है वो फ्रॉग पर जाकर गिरी। The frog fell on the horse. और जो फ्रॉग था वो घोड़े पर जाकर गिरा। The horse was so frightened that he ran helter and skelter. और घोड़ा घबरा गया और लेकिन जो घोड़ा था वो इतना घबरा गया कि वो इधर उधर जाने लगा। श्याम फेल ऑफ. और श्याम भी है वो गिर पड़ा। Then Madhu and Meera also fell off. Madhu और मीरा जो हॉर्स कार्ट पर बैठे थे वो भी गिर गए। One by one all of them fell off. और एक के बाद एक में वो सारे गिर गए। देखो जो भी हॉर्स कार्ट पर बैठे थे वो पीकॉक के यानी मोर के पंख फैलाने से देखो सारे के सारे गिर पड़े। जैसे कि जो मोर का पंख था वो कुत्ते के कान को लगा तो कुत्ता भौंकने लगा और उसके भौंक भौंकने से मधु, मीरा और श्याम ये सब गिर पड़े। The horse kept running and stopped when it reached near the fair. Horse ने दौड़ना चालू रखा और वो रुक गया जब वे सब मेले में पहुँच गए तब। फेयर यानी मेला भी है। Okay. Shyam, Madhu, Meera, the dog, the peacock and the frog were all panting when they reached. Shyam, Madhu, Meera और जो कुत्ता था and peacock and the frog were all panting when they reached. जब ये सारे के सारे मेले में पहुँच गए तब वो सब हाँफने लगे थे, यानी ये वो थक गए थे। जैसे कि घोड़ा घबरा गया था और घबराने के वजह से वो बहुत तेज़ी से भागकर, वो ज़्यादा तेज़ी से दौड़कर मेले में पहुँच गया। Till then the horse became quiet and relaxed.
उसके बाद में घोड़ा था वो शांत हो गया और वो रिलैक्स हो गया। In the evening they return happily in the horse cart. और शाम के वक्त सारे के सारे जो थे हॉर्स कार्ट पर बैठे थे वो सब के सब खुशी से अपने घर वापस आए उसी हॉर्स कार्ट पर बैठकर। देखो कितनी मज़ेदार कहानी है ये। और देखो शाम होने के बाद में बहुत बड़ी मस्ती करने के बाद में, मौज मजा करने के बाद में ये कितनी खुशी से हॉर्स कार्ट पर बैठकर अपने घर जा रहे हैं। तो चलिए आपको भी इस स्टोरी को अच्छी तरह से रीड करना है और समझना है। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू.